So guys, आज हम बात करेंगे best cutting stack के उपर, कौन-कौन सी वो anabolics है जिनका इस्तमाल किया जाता है cutting करने के लिए So guys, सबसे पहले हम जानते हूं कौन-कौन से अनabolics है जो इस्तमाल किया जाते हैं best cutting stack के अंदर उसके अंदर आते हैं guys, strengblon acetate, testosterone propionate और आता है आपका winstrol यह तीनों ही जो drugs है, इनका इस्तमाल किया जाता है cutting करने के लिए So guys, इस वीडियो में detail में discuss करेंगे कि actual में यह तीनों stack करके काम कैसे करती हैं, क्यों इनको stack किया गया है, साथ में, क्या इसके फाइदे हैं, क्या नुकसान है, सब चीजों को इसमें briefly discuss करेंगे उससे पहले करीज़ अगर अभी तक आपने House of Anabolics का app डाउनलोड नहीं किया है, तो फटा फट से जाके इस app को डाउनलोड करें, description में link है तो चलिए तो guys, शुरू करते हैं, best cutting stack So guys, best cutting stack को जानने से पहले, सब से पहले यह जानना जरूरी है, कि कौन वो लोग हैं, जो इनका इस्तमाल कर सकते हैं यानि कि जो stacking है, यह testosterone, propunate, winstrol, or tenblon की, इसको use कौन लोग कर सकते हैं इनको जो लोग use कर सकते हैं, वो है pro लोग, pro लोग मतलब यहाँ पर यहाँ पर यह है, कि जो लोग तीन से पास साल workout कर चुके हैं, और साथ ही साथ उनको एक अच्छा experience हो चुका है, anabolics का भी यानि कि 3-4 cycle वो अल्रीडी रन कर चुके हैं, multiple drugs, यालग-अलग चीज़ों को लोग स्टैक करके कुछ cycle चला चुके हैं, यह beginner cutting stack नहीं है, beginner cutting stack के उपर हम अगली वीडियो बनाएंगे, वागिर इस पर हम बात कर रहे हैं, pro cutting stack की तो अगर सबसे पहले यह जाल लेते हैं कि cutting stack में हमें करना क्या होता है, क्या चीज़े हमें ऐसी करनी है कि जिसे हमारी body में cutting हो जाए, तो अगर आपको अपनी body को shred करना है, यानि कि cutting करनी है, तो आपको सबसे पहले body की fat percentage कम करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको muscle retention करनी प cutting stack में anabolic साथे उनको क्या देखकर stack किया जाता है, पहली चीज़ कि उनकी anabolic value हाई होने चाहिए और दूसरी चीज़ वो short tester होने चाहिए, यानि कि जल्दी release होने चाहिए हमारी body में, तो इससे होगा क्या, अगर उनकी anabolic value हाई है, तो अगर उनकी body muscle gain करेगा और muscle retention करेगा, तो जब भी stack किया जाता है, cutting stack को उनकी दो चीज़ों का खास ध्यान रखा जाता है, कि इन दोनों में ये चीज़े achieve हो जाए है, अब पहले हम बात कर लेते हैं, कि क्यों इनको आपस में stack किया गया है, ऐसे, ऐसा ये क्या करते हैं हमारी body में, जो आपस में stack करे गए हैं, त वैज़ ये 3 ही आनबोलिक short adapter-based है, यानि कि इस 3 ही आनबोलिक बहुत तेजी से हमारी body में release हो जाते हैं, अब उससे होता ग्या है कि अगर तेजी से हमारी body में release होंगे, तो हमारी body का metabolic rate हाई हो जाएगा, metabolic rate हाई हो गा तो body کی fat percentage कम होना शुरू हो जाएगी, यह 3 ही आपके के लिए fat loss करने में काम करते हैं दूसरा जो फाइदा आता है इनका combination एक high anabolic state बनाता है हमारी body के अंदर जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो प्रॉपीनेट है टेस्टोस्टोरान प्रॉपीनेट को हम 100 माल लेते हैं अनाबॉलिक में वही पर ट्रेंबलोन एसे टेट जो है उसकी अनाबॉलिक वेल्ली 500 है तो एक 600 की अनाबॉलिक state तयार करता है हमारी body में जो एक नॉर्मल टेस्टोस्टोरान से 6 गुना जादा पावरफुल होती है साथ ही साथ जब इसमे विंस्ट्रोल लाल देते हैं तो विंस्ट्रोल के पास capability होती है एपिडर्मिस फैट को हड़ाने की तो उपर की जो दो ड्राग है टेस्टोस्टोरान प्रोपिनेट और ट्रेन ये दोनों क्या कर रही है ये दोनों आपके लिए new muscle cells को बना रही है आपकी बड़ी में high metabolism को बना रही है आपके बड़ी में muscle retention कर रहे हैं आपके बड़ी की muscle को रोक रहे हैं वहीं पर विंस्ट्रॉल क्या करता है विंस्ट्रॉल कम करता है आपका happy dermis fat वो आपके skin के और muscle के बीच में जो fat होता है उसको कम करना शुरू कर देता है जिसकी वजह से आपकी skin जो पतली हो जाती है और एक high visibility नजर आती है muscles की इसलिए इन तीनों को आपस में इस तरह से stack किया गया है क्योंकि जब यह तीनों आपस में stack होते हैं तो एक बहुत powerful compound बनते हैं हमारी body में जाकर अब आ जाते है side effects को वो कौन से side effects है जो लोगों को phase करने पड़ सकते हैं इनका इस्तमाल करते वक्त तो इन सभी का इस्तमाल करते वक्त तो common side effects है जो लोगों को आते हैं जैसे कि high aromatase होना testosterone propanate high aromatase drug है यानि कि अगर आप उसको use करेंगे तो गाईनों होने के chances बढ़ जात त्रेंड ब्रान एसिटीट से prolactin बढ़ने के chances रहते हैं उसको कैसे control किया जाता है वो भी आई बटन पर link है आप वह पर जाकर देख सकते हैं उसके बाद जोगला side effect आता है वो आता है आपका acne और hair loss लोगों को इसके ओपर acne निकलने शूरू हो जाते हैं और कुछ लोगों होने का खतरा बढ़ जाता है बहुत जादा भी आपका liver damage हो सकता है इनके उपर तो अब liver को control करने के लिए क्या करें देखिए liver एक बड़ा topic है liver को हमें ठीक से समझने के लिए सबसे पहले जानना होगा कि हमारे liver में क्या कर रहे हैं तो उसके लिए हम एक separate video करेंगे जिसमे हाई metabolism करते हैं हमारी body में जिसकी वैसे kidney पे एक अच्छा खासा load आता है तो उसको control करने के एक ही तरीका है गाई पानी नारियल पानी आप जितना ज़्यादा पेंगे उतना ज़्यादा बैतर है आपकी kidney की health को काफी अच्छा कर देंगे बाकि हम detail video kidney के उपर भी करेंगे ज लगवग 8-12,000 रुपए के average में आपको पड़ेगी उसके बात आती ही कि अप कितने समय तक इसका इस्तमाल कर सकते हैं इनका टोटल इस्तमाल है वो आप कर सकते हैं 6-8 हफतों तक इससे ज्यादा आप इनका इस्तमाल नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह बहुत high toxic cycle है तो इतने मे maximum लोगों को उनके results achieve हो जाते हैं अगर फिर भी आपको आपके results achieve नहीं हुए हैं तो आपको दो महीने बाद इसको break करना ही पड़ेगा और कुछ समय के बाद आप इसको वापस से जब शुरू करेंगे तो आप अपने maximum desire results तक बहुत सकते हैं तो आपको side effects का एक खास दियान रखना होता है जब आप इन चीजों का इस्तमाल कर रहे हैं इस वीडियो में डोजिंग के उपर नहीं बात करने वाले हैं कि डोजिंग बताना इतना आसान नहीं होता है हर किसी की बॉड़ी पर इनकी correct dose काम नहीं करती है कुछ लोगों को जब testosterone propinate दिया जाता है तो बुख करते रहे हैं और enjoy कर ये अपनी fitness journey with team house of enabolics. Thank you very much guys for watching.